तो गाइज अगर आपके पास Redmi Note 11t mobile है और आप उसमें In Display Fingerprint को लगाना चाहते हैं, जैसा कि यहाँ पर देख पा रहे हो कि मेरे में In Display Fingerprint लगा हुआ है और इस तरीके से ये देखिए ऑन भी हो गया। तो अगर आप भी लगाना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो में मैं आपको दो स्टेप बताने वाला हूँ और दोनों स्टेप को फॉलो करना है, बस आप भी अपने मोबाइल में In Display Fingerprint को लगा पाओगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि इस तरीके से आपको जो है In Display Fingerprint लगाना है। सबसे पहला जो स्टेप है उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद नीचे की तरफ आ जाना है और यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी। तो आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर स्क्रीन लॉक पे क्लिक करना है और आपको जस्ट यहाँ पर अपना पैटर्न या फिर पासवर्ड डाल देना है। डालने के बाद सबसे नीचे एक ऑप्शन मिल रहा है टर्न ऑफ स्क्रीन लॉक, तो सबसे पहले आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपका फर्स्ट फर्स्ट स्टेप जो है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आपको बैक जाना है। अब आपको सेकेंड स्टेप के लिए क्या करना है, ध्यान से देखना। अगर आप ध्यान से नहीं देखते हो तो आप जो है In Display Fingerprint नहीं लगा पाओगे। तो आपको क्या करना है, जाना है अपने मोबाइल के थीम्स ऐप्स में। आपके मोबाइल में थीम्स एप्लीकेशन होती है, इसको ओपन कर लेना है। जैसे आप थीम्स एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ सर्च बार मिल जाएगा, तो आपको सर्च बार पे क्लिक करना है। सर्च बार पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको क्या लिखना है, जो मैं लिख रहा हूँ यही आपको लिखना है। तो आप ध्यान से देखना, ये लिख देना है न्यू ऑक्सी इरा। जैसे आप न्यू ऑक्सी इरा लिखोगे इस तरीके से स्पेलिंग भी आप देख लीजिए। इसको आपको सर्च करके जो है सर्च करना है। सर्च करने पे जो पहले नंबर पर थीम्स आ रही है इसका नाम है न्यू ऑक्सी इरा, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पर आपके पास डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, तो आपको डाउनलोड पर क्लिक कर लेना। अभी मेरे में अप्लाई का ऑप्शन आ रहा है, तो आपके पास ये डाउनलोड का ऑप्शन आएगा तो डाउनलोड पर क्लिक करना है। और उसके बाद जब अप्लाई का ऑप्शन आ जाए तो आपको क्या करना है, यहाँ पर दो ऑप्शन जो पीछे वाले मिल रहे हैं आइकन एंड सिस्टम, इन दोनों को टिक करके जो है टिक मार्क जो लगे थे इनको अनटिक कर देना है। अनटिक करने के बाद आपको अप्लाई पर क्लिक करना है। जैसे आप अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो ये अप्लाई होना चालू हो जाएगा और आपका अप्लाई हो जाएगा। अब आपको जाना है बैक, थीम्स देखिए अप्लाइड हो चुकी है। अब आपको बैक चले जाना है और बैक जाने के बाद अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आपका जो In Display Fingerprint है वो लग चुका है। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको अनलॉक लॉक किया और उसके बाद अनलॉक कर रहा हूँ, तो यहाँ पर देखिए ये In Display Fingerprint आ रहा है और जैसे आप इस पर हम लगाएंगे अपना फिंगर तो इस तरीके से ये ऑन हो गया।